अगर आपने अभी प्लस टू की है मेडिकल फील्ड से और आप nursing में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो हमारी आज की वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम बात करेंगे nursing में करियर बनाने के बेस्ट ऑप्शंस और कैसे आप उन ऑप्शंस को अपनी रियलिटी बना सकते हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम सुनिधि है और आज मैं लेकर आई हूँ एक स्पेशल वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि प्लस टू के बाद ही अपना nursing करियर सेटअप करने की कोशिश में जुड़े हुए हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। सो, बिना किसी देरी के हम बात करते हैं नर्स बनने के थ्री बेस्ट कोर्सेज के बारे में। नंबर वन जो है वो है ANM course, auxiliary nurse and midwife. So guys, ये एक टू इयर्स का डिप्लोमा कोर्स है जो जनरली फीमेल्स ही करती हैं। कुछ इंस्टीट्यूट्स में मेल कैंडिडेट्स भी इस कोर्स को कर सकते हैं, बट मोस्ट इंस्टीट्यूट्स में फीमेल्स को ही इस कोर्स में एडमिशन मिलता है। नाउ अब आप जानते ही हैं कि ये कोर्स कौन-कौन कर सकता है। कोई भी इंसान जिसने अपनी प्लस टू को कंप्लीट किया हो किसी भी फील्ड से, चाहे मेडिकल या नॉन मेडिकल, कॉमर्स, आर्ट्स, वो ये कोर्स को कर सकते हैं। एडमिशन के लिए प्लस टू की पासिंग परसेंटेज मिनिमम 50% या उससे ज़्यादा होनी चाहिए और आपको बहुत कम फीस में किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिल सकती है इस कोर्स के लिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं GNM course, general nursing and midwifery. ये तीन साल का डिप्लोमा कोर्स है जिसके एंड में एक सिक्स मंथ्स की इंटर्नशिप होती है। कुल मिला के 3.5 years का ये कोर्स है। ये कोर्स डिटेल्ड होता है और इसकी वैल्यू ANM से भी ज़्यादा होती है। बट ये कोर्स करने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास 12th क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी एंड इंग्लिश सब्जेक्ट्स होने चाहिए। ये कोर्स गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों कर सकते हैं और गवर्नमेंट कॉलेजेस में इसकी एडमिशन कम फीस में जनरली मिल जाती है। ये दोनों डिप्लोमा कोर्सेज हैं जिनमें से ANM फंडामेंटल कोर्स है और उसके बाद आपकी Starting Salary ten to fifteen thousand की होगी और GNM थोड़ा डीप नॉलेजेबल कोर्स है जिसके बाद आपकी सैलरी पंद्रह से बीस हजार रुपये होगी। अब हम आते हैं थर्ड कोर्स पर जो कि है BSc nursing. I repeat, BSc nursing. ये एक डिग्री कोर्स है जिसको कंप्लीट करने के बाद आप ग्रेजुएट बन सकते हैं। ये एक फोर इयर्स का डिटेल्ड कोर्स है जिसमें OPD, basic treatment, first aid और बाकी सब टॉपिक्स भी डिटेल में सिखाया और बताया जाता है। इस डिग्री कोर्स के बाद आपकी नॉलेज इंक्रीज होती है एंड इस डिग्री की वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होती है। आप किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और एक अच्छी सैलरी भी पा सकते हैं। नाउ BSc nursing के बाद आपके पास फॉरेन में नर्स बनने के दरवाजे भी खुल जाते हैं।
जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अपनी रजिस्ट्रेशन के बाद आप एनक्लेक्स एग्जाम दे सकते हैं, जिसके थ्रू आप ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, कनाडा में नर्स बन सकते हैं। ये एग्ज़ाम आप अपनी होम कंट्री में ही दे सकते हैं, आपको उसके लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप जिस जगह से हो उसी जगह पे आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हो और इसके लिए किसी भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती है, आपको कुछ भी पहले से काम करने की ज़रूरत नहीं है। इस एग्ज़ाम के बारे में डिटेल में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को ओपन कीजिए और जानिए। अगर आप फॉरेन में नर्स बनना चाहते हैं तो BSc nursing आपके लिए डेफिनेटली बेस्ट कोर्स है। अकेडमिकली की हेल्प से आप रजिस्टर हो सकते हैं as a nurse in Australia, USA और कनाडा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो एस्पायरिंग नर्सेज के लिए। फ्री काउंसलिंग या कोई और इन्फॉर्मेशन के लिए आज ही कॉन्टैक्ट करें अकेडमिकली को, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो प्लीज़ वहाँ से हमसे कनेक्ट करें। Thank you for watching till the end. I hope हमारा वीडियो आपको अच्छी लगी हो और ये वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने उन दोस्तों के साथ भी करें जो कि नर्स बनना चाहते हैं फॉरेन कंट्रीज में। Thank you so much for watching. I am Sunidhi Shahi signing off.